सत श्री अकाल दोस्तों, मैं गुरविंदर आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Bass Chak Property पे। और एग्जैक्टली मैं अभी जो खड़ा हूं ना जिस लोकेशन पे, ये आपकी Kharar Chandigarh से KURALI HIGHWAY के बीच में एक ऐसी लोकेशन जो कमर्शियल हब है, कमर्शियल के साथ एक एजुकेशनल हब भी है, क्योंकि यहीं पे आसपास ना आपको Chandigarh university, Rayat and Bahra university और हॉस्पिटल्स, कॉलेजेस, स्कूल्स, ये सारी चीज़ें ना एक ही जगह पर मिलती है। और एग्जैक्टली इस जगह से अगर मैं IT park Mohali की तरफ जाना चाहूँ ना, तो यार सिर्फ आपका जो होता है अराउंड पंद्रह मिनट के अंदर आप यहाँ से पहुँच जाते हैं। सो एक ऐसी लोकेशन जो हर जगह के लिए ना, हर चीज़ के लिए ईजी है। और इसी लोकेशन के आसपास मैं आज आपको ना एक अफोर्डेबल चीज़ दिखाने जा रहा हूँ, यह अफोर्डेबल घर जो आप इजीली अपना बना भी सकते हो और पैसे कम पड़े तो इंस्टॉलमेंट पे भी अपना कर सकते हो। और इतना ही नहीं, इनके साथ आपको एक investment करनी है ना तो पैंतीस हज़ार का जो किराया है ना वो कहीं नहीं गया। तो मैं अब आपको ना सीधा ले चलता हूँ आपके घर पे और मज़े लो आप फिर आप। सो पार्क फेसिंग आपके सारे घर रहने वाले हैं। सो पार्क है तो बच्चों को खेलने के लिए इधर उधर जाने की ज़रूरत नहीं है। ग्रीनरी अपने घर के साथ ऑलरेडी यहाँ पर है। सो फ्रंट एलिवेशन तो हमने देख लिया, अंदर चले। सो यहाँ पर आ जाएगी आपकी एंट्री। एंट्री बेहद खूबसूरत है, क्यों, आइए दिखाता हूँ। सो ये रहेगा आपका आठ फीट का दरवाज़ा जो कि बड़ा लुक अच्छे में मिलने वाला है आपको, आपके सामने पॉलिश किया हुआ और जिसके साथ आपका रहेगा डिजिटल डोर लॉक। सो आप अपडेटेड है ना तो अपना घर भी अपडेटेड रहने वाला। आइए अंदर आइए, welcome आपके घर के अंदर। सो एंटर करते हैं ना, सबसे पहले हमारे पास ये जगह पड़ी थी। सो इसे ना आप इजीली अपनी पूजा स्पेस रख सकते हैं। सो मतलब कि एंटर करते ही पहले भगवान का नाम हो फिर हम आगे बढ़े। हमने तो इसको अलग तरीके से डिज़ाइन किया है, सो आप एक ट्रेडिशनल वे से भी डिज़ाइन कर सकते हैं। सो ये रहा अपना ड्राइंग और डाइनिंग एरिया। ये वो एरिया जो हम तकरीबन चाहते हैं कि अपने घर के अंदर हो। ये बड़ा सा ड्राइंग एरिया जहाँ पे हम सोफे लगाएं बेफिक्र होके कि जितना मर्जी सामान लगाएं। क्यों, आप देख सकते हैं जगह बीच में काफ़ी अच्छी है, वो ड्राइंग और ये डाइनिंग, और ये देख लीजिए जगह कितनी अच्छी ऐसी है। अब चाहे तो डाइनिंग एरिया को वहाँ पे सेट कर सके, यहाँ पर अपना सोफ़ा रख सकते हैं, जगह अपने पास पूरी है। सूट जो यूज़ कैसे करना है ये आपके ऊपर है। और बता दूँ यहाँ पर होम लोन आपको बेफिक्र होकर मिलने वाला है, सो फिक्र मत करना, वीडियो को पूरा देखो और मज़ा ले लो आज के घर का। आइए अब मैं लेके चलता हूँ आपको आपके गेस्ट बेडरूम की तरफ। बेडरूम कोई भी हो, जगह आपको पूरी मिलने वाली है और काम यहाँ पर ना एक अलग वे के साथ आपका होने वाला है। सो ये आपके बेडरूम की स्पेस है, आप देख सकते हैं बेड पूरा लगा हुआ है। ठीक यहाँ पे आपकी स्टोरेज यहाँ पे आपको ना पूरी मिलेगी, बिल्कुल सीलिंग की हाइट तक है ये स्टोरेज आपकी। सीलिंग पर भी एक अच्छा काम आपको मिलेगा। इन सब के साथ वॉशरूम आपका हमने यहाँ पर डिज़ाइन किया सो that आपको ना प्रॉब्लम ना आए, या फिर आपका गेस्ट हो कभी घर पे आए तो उसको भी कोई प्रॉब्लम ना आए। वॉशरूम का डिज़ाइन बिल्कुल ओके है, बिल्कुल डिफरेंट वे के साथ आपको मिलता है। और इन सारी चीज़ों के साथ ना आपको मिलेगी यहाँ पर आपकी बालकनी जो कि काफ़ी बड़ी है। सो हमने प्लांटेशन यहाँ पर की और मैं चाहता हूँ कि आप भी अपने घर के अंदर प्लांटेशन ज़रूर कीजिए। जिस तरह की गर्मी अब चल रही है ना, हमें समझ लेना चाहिए कि ये हमारे लाइफ का एक हिस्सा है और ये होना चाहिए।
सो, अभी तक वीडियो पे है ना तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दो, दोस्तों शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। अब बढ़ते आगे की तरफ आपके घर के सेकंड बेडरूम की। वेल गेस्ट बेडरूम के बाद जितने भी आप बेडरूम देखोगे ना उनकी स्पेस बिल्कुल डिफरेंट होने वाली है। आप देख रहे हो ये बेड लगा है और ये स्पेस है, है ना ज़बरदस्त, मज़ा आ गया ना देखकर, यही चाहते थे ना। हाँ। और ये आ गई अपनी वार्डरोब। स्लाइडर्स हमने हर वार्डरोब के अंदर रखा है। माफ़ी चाहूँगा मैंने पहले बेडरूम में आपको दिखाई नहीं, लेकिन आप स्लाइडर देख लो काफ़ी अच्छा खासा है। स्पेस अपने पास काफ़ी अच्छी खासी है। सामान रखना है ना, ठूसना है, जैसे मर्जी रखो, जगह अपने पास बहुत ज़्यादा रहने वाली है अपनी। और सारी की सारी ये डबल लैमिनेशन है। डबल लैमिनेशन का मतलब ये है अंदर बाहर दोनों तरफ प्लाई के ऊपर आपका लैमिनेट रहेगा, सो that कभी भी आपकी ये जो प्लाई है ना ख़राब ही ना हो। और ये रहा अपना वॉशरूम जो कि अटैच है। आ जाओ, अब इसकी लुक्स देखो, है ना प्यारी सी फील आती है ऐसी चीज़ों को देखकर। ये हम चाहते होते कि अपने घर में ना ये चीज़ें हो ज़रूर, और बेफिक्र हो रहना क्योंकि इन सारी चीज़ों में ना गारंटी वारंटी आपकी पूरी रहने वाली है। और एक और चीज़ अच्छी मिलने वाली है अब आपको। हाँ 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 ये चीज़ किसी ने देखी थी यार, पता ही नहीं लगता किसी को। ये भी हम कर सकते हैं, आप अपने घरों के अंदर क्यों नहीं करते यार, करा करो। आप ये एरिया देख रहे हो, आइडिया देख रहे हो ना, अब ऐसी जगह पर होगी होगी आपके पास, तो यहाँ पर क्यों नहीं आप यार कुर्सी वगैरह लगा कर बैठोगे, बैठोगे ही बैठोगे। चाहिए हमें सबको ऐसी जगह। सो आप भी अपने घर के अंदर ये चीज़ ज़रूर क्रिएट करें और इन जगहों का ना पूरा मज़ा लें। और वैसे भी ये जो जगह देख रहे हो ना, यूजली किसी भी घर में आपको नहीं मिलती। और बता दूं, ये तो बात है ग्राउंड फ्लोर की, इनकेस अगर आप लेते हो ऊपर वाले फ्लोर, मतलब कि टॉप फ्लोर, यार छत पड़ी है अपने पास पूरी। और सोचो डेढ़ सौ गज की एरिया के ऊपर अगर हम ये गार्डन ऐसे क्रिएट कर देंगे ना, तो बात बिल्कुल अलग होने वाली है, मज़ा आ जाएगा। आ जाओ, अब देखते हैं आपके घर का थर्ड बेडरूम। ये लो जी, ये अपने घर का थर्ड बेडरूम, पूरी स्पेस एज इट इज़ जैसे हमने वहाँ देखी थी वैसे ही आपको वार्डरोब पूरे मिलने वाले हैं, प्रॉपर स्टोरेज आपकी रहने वाली है, जगह का ना मज़ा आप पूरा लेने वाले हो, सीलिंग डिज़ाइन पूरा रहेगा। ये बड़ी सी विंडो, शाही फील ना आपको अपने घर के अंदर पूरी आने वाली है। और इन सारी चीज़ों के साथ ना अपना वॉशरूम अटैच आपका यहाँ भी रहने वाला है। सारी के सारी सैनिटरी जितनी भी होएगी ना सारी ब्रांडेड रहने वाली है, कोई कमी नहीं हम आपको देंगे यहाँ पर। आपने एक बार पैसा लगा दिया ना, या फिर बेफिक्र रहिए, होम लोन तो आपको चलना ही चलना है। सारी चीज़ें एक ही चीज़ के अंदर पूरी होने वाली है। सो घूम घुमा के ना हम हर बार आते हैं आपके इसे ड्राइंग और डाइनिंग एरिया में। सो यहीं पर आपको मिल जाएगी अपनी किचन। ये पार्ट ना मुझे बड़ा अच्छा लगा। अब देखो इस सेगमेंट के अंदर ना ये चीज़ें बड़ी मुश्किल से मिलती हैं। मैक्सिमम क्या होता है, यहाँ पर एक एल शेप की किचन बन जाती है, जगह बड़ी कम होती है, लेकिन यहाँ जगह अच्छी थी तो दोनों साइड पे आपकी किचन निकल कर आई है। आपका काउंटर पूरा ग्रेनाइट का मिलने वाला, ऊपर सारा लाइट शेड है, टास्क लैंप यहाँ पर लगे हुए हैं, फील आपको पूरी यहाँ पर मिलने वाली है, स्टोरेज की कोई कमी नहीं होने वाली हर किसी भी तरह से। इतना नीचे कैबिनेट्स हो या ड्रॉर्स हो, हर चीज़ पूरी प्रॉपर रहेगी। आप साइज चेक करो इसका, है ना काफ़ी बड़ा, ज़बरदस्त। अच्छा एक चीज़ और बताता हूँ, यूजली फ्रिज की जगह होती है, आपने कभी किसी में इतना बड़ा फ्रिज देखा लगा हुआ? नहीं ना। तो यहाँ से पता लगता है जगह कितनी होती है, ये होती है स्पेस। तो अब एक तरफ आपका कुकिंग एरिया, सो दूसरी तरफ आपका ये आ जाएगा रोटेशनल टैप, सिंक है, ऊपर सारे कैबिनेट्स हैं, लाइट वेंटिलेशन के लिए पूरी जगह यहाँ पर रखी है। सो दो लोग हो, तीन लोग हो, इस जगह के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। इनफैक्ट एक अच्छा खाना अपने घर के अंदर मिलने वाला है। और मुझे ये पता है यहाँ से सिर्फ हेल्थ की बात नहीं होने वाली, जब अच्छा फीलिंग होती है ना, अच्छा खाना होता है, तो हेल्थ के साथ वेल्थ भी बिल्कुल आगे जाती है। सो हम यही चाहेंगे कि आप जब इस घर के अंदर आए ना, आगे बढ़े, प्रोग्रेस करें और ऐसे और घर लें। हम आपके साथ जुड़े रहेंगे, आप हमारे साथ जुड़े रहेंगे। सो घर कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं और ऐसी वीडियोस के लिए चैनल को फॉलो कर लें। हम आपको मिलते रहेंगे। घर को देखना ना तो फटाफट कॉल करें। चलो करो फ़ोन, फिर मिलते हैं। सत श्री अकाल।